नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। priyanka chopra और nick jonas की शादी को आगामी 1 दिसंबर को 3 साल होने जाएंगे, लेकिन 3 साल पूरे होने से पहले ही इस कपल ने अपने फैंस को एक बड़ा झटका दे दिया है। बता दें कि priyanka chopra के फैंस अब हैरानी में आ चुके हैं और परेशान भी नजर आ रहे हैं। वजह यह है कि बॉलीवुड इंडस्ट्री में ये खबरें लगातार सामने आ रही है कि priyanka chopra और nick jonas एक दूसरे से अलग होना चाहते हैं। ये कपल अब Divorce लेने वाला है। इस खबर के बाद priyanka chopra के फैंस काफी हैरान हुए हैं और साथ-साथ प्रियंका के फैंस इस बात को लेकर अपनी प्रतिक्रिया लगातार सोशल मीडिया के माध्यम से जाहिर कर रहे हैं। बता दें कि priyanka chopra ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल से अपने दोनों सरनेम यानी कि चोपड़ा और जोन्स दोनों सरनेम को अपने इंस्टाग्राम हैंडल से हटा दिया, जिसके बाद लगातार यह खबरें सामने आ रही थी और ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि ये दोनों कपल अब अलग होने वाले हैं। priyanka chopra अब nick jonas से Divorce लेने वाली है। हालांकि priyanka chopra ने एक कमेंट के जरिए इस बात का खुलासा भी किया है। priyanka chopra ने उस एक कमेंट के जरिए यह बता दिया है कि वो अपने पति nick jonas के साथ ही रहना चाहती है या फिर उनसे तलाक लेना चाहती है। क्या कुछ कहा है priyanka chopra ने अपने कमेंट में, क्या कुछ खुलासा किया गया है बॉलीवुड की मशहूर एक्ट्रेस priyanka chopra की तरफ से और क्या है ये पूरा मामला, आइए इसकी जानकारी आपको देते हैं। बता दें कि priyanka chopra ने nick jonas से तलाक पर रिएक्शन दिया है। उनके रिएक्शन से साफ पता चलता है कि वो अपने पति निक के साथ रहना चाहती है या नहीं। प्रियंका के कमेंट पर उनके फैंस ने भी रिएक्शंस दिए हैं। दरअसल nick jonas ने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो शेयर किया है जिस पर प्रियंका ने अपनी लाइफ के सबसे बड़े फैसले से जुड़ा कमेंट कर दिया है। priyanka chopra ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट से अपने पति का सरनेम हटा दिया था। उन्होंने जोन्स सरनेम के साथ चोपड़ा भी हटा दिया। इसके बाद से लगातार यह कयास लगाए जा रहे हैं कि प्रियंका अपने अमेरिकी सिंगर और म्यूजिशियन पति nick jonas से तलाक ले रही है। लोगों को लगने लगा कि प्रियंका और निक के बीच कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है और दोनों अलग होने वाले हैं। हालांकि प्रियंका एक कमेंट से यह खुलासा कर चुकी है कि वो तलाक लेना चाहती है या अपने पति के साथ ही रहना चाहती है। दरअसल nick jonas ने कुछ घंटे पहले इंस्टाग्राम पर अपने वर्कआउट का एक वीडियो शेयर किया है। इसमें निक को हार्ड वर्कआउट करते हुए देखा जा सकता है। priyanka chopra ने तमाम र्यूमर के बीच इस पोस्ट पर कमेंट किया है जो तलाक की अफवाहों को खारिज करता है। उन्होंने अपने कमेंट में इच्छा जताई है कि वो जिंदगी भर अपने पति के साथ रहना चाहती है और उनकी बाहों में ही मरना चाहती है। बता दें कि priyanka chopra के इस कमेंट के बाद अजीबोगरीब रिएक्शन सामने आ, आ रहे हैं। साथ ही साथ priyanka chopra ने अपने कमेंट में लिखा है, गजब, मैं तुम्हारी बाहों में मरना चाहती हूँ। इसके साथ उन्होंने आंखों में प्यार वाले और दिल वाले इमोजी भी बनाए हैं।
Priyanka Chopra के इस कमेंट से साफ होता है कि वो निक से अलग नहीं होना चाहती है, उनके साथ ही अपनी जिंदगी बिताना चाहती है। प्रियंका के इस कमेंट से लोगों को राहत मिली है। हजारों लोगों ने प्रियंका के इस कमेंट को लाइक भी किया है और कमेंट पर खुशी भी जताई है। बता दें कि इससे पहले मां मधु चोपड़ा ने बेटी priyanka chopra और nick jonas के तलाक पर रिएक्शन दिया था। उन्होंने सोशल मीडिया पर बेटी priyanka chopra और nick jonas की शादी में चल रही परेशानियों की अफवाहों के बारे में बात की और कहा कि ये सब बकवास है, अफवाह ना फैलाएं। बता दें कि priyanka chopra और nick jonas ने 2018 में राजस्थान के जोधपुर में रॉयल वेडिंग की थी। पहले दोनों की शादी हिंदू और फिर ईसाई रीति रिवाजों से संपन्न हुई। प्रियंका nick jonas से तब मिली जब वो हॉलीवुड शो और फिल्मों में अभिनय करने के लिए अमेरिका गई थी। बता दें कि लगातार जो कयास लगाए जा रहे थे और बॉलीवुड इंडस्ट्री से जो खबरें लगातार priyanka chopra और nick jonas को लेकर उठ रही थी, उन खबरों को लेकर priyanka chopra ने इस बात को पूरी तरीके से खारिज कर दिया है और अपने कमेंट के जरिए इस बात को पूरी तरीके से साफ कर दिया है कि nick jonas से वो कभी अलग नहीं हो सकती है और उनके अलगाव का जो खबर लगातार चलता आ रहा है वो बे, बेशक अफवाह है और इसके सिवा कुछ और नहीं है। यानी कि अब priyanka chopra और nick jonas अलग नहीं हो रहे हैं और साथ ही साथ उनके इस कमेंट के बाद priyanka chopra के फैंस में खुशी की लहर जो दौड़ गई है। priyanka chopra के फैंस लगातार उनके कमेंट को लाइक कर रहे हैं और सोशल मीडिया पर अपनी खुशियों को जाहिर करते हुए नजर आ रहे हैं। अभी के लिए इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।